हलो माई फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चैनल गार्णिंग एठ होम और बिलकुल आस टाइम है हमारे संडे गार्डन अपडेट का तो बिलकुल चलिए फटा-फट से दिखा देती हूं कि हमारे गार्डन में क्या चल रहा है और हमारा जो टेरस गार्डन है वो कैसा लग रहा है हम हमारे स्प्रिंग के मौसम में तो बिलकुल बसंद की बाहर हमारी चाही हुई है हमारे गार्डन में आप देख रहे हैं बहुत सारे फ्लार बिलकुल कलरफल हो रखा है गार्डन क्दा चारों ओर सिर्फ अपपे बीच में जिरेनियम की प्लुमिंग कितनी प्यारी है red और pink color के जो flower खिले हैं बहुत ही खुबसूरत लग रहे हैं साथ में आप corner में देखेंगे यह हमारे गजानिया different colors के orange, pink, white बहुत ही खुबसूरत लग रहे हैं और उस side में भी देखे yellow and orange pink बहुत ही प्यारी blooming चल रही है साथ में हमारे calanchos और chrysanthemum में भी देखेंगे बहुत ही प्यारी अभी flowering है जो भी spent flowers थे मैंने बहुत सारे हटा दिये हैं और sides में यहाँ पे हमारे रखे हुए हैं denthas और उपर के side में भी हमारे denthas ही हैं तो बहुत ही प्यारी blooming हमारे denthas में भी चल रही है देखें पूरा boucage ऐसा लग रहा है यह bucket यह planter पूरा ऐसा लग रहा है leaves दिखी नहीं रहे हैं सिर्फ flowers ही flowers इसमें नजर आ रहे हैं बहुत ही प्यारी blooming चल रही हैं साथ ही में हमारे petunias भी side में बहुत ही प्यारी blooming कर रहे हैं हाला कि इतने जल्दी जल्दी इनके flowers spend हो रहे हैं क्योंकि देखें बिल्कुल धूप भी बहुत ही ज़्यादा होने लगी है और पानी भी हम लोग सुबे शाम इनको बिल्कुल प्रोवाइट कराने लगे हैं अगर हम इनको ठीस से watering नहीं करेंगे तो ये बिल्कुल बहुत ही जल्द जल्द spend होने लगेंगे और धूप जो है न ये बिल्कुल भी बरदाश नहीं कर पाएंगे इसलिए एक बार morning में भी मैं इनको watering करती हूँ और साथ ही में evening में भी देख लेती हूँ कि जो भी planted dry हो गए हैं उनको again मैं बिल्कुल blooming करती हूँ तो बहुत सारे जो हमारे petunias के plant है न वो spend भी हो रहे हैं खराब भी हो रहे हैं और flowers आप देखेंगे तो daily ही हमको एद में से देखें इस तरीके से spend flowers हमको pinch करकर के निकालना होता है अगर हम इनको pinch नहीं करेंगे तो ये seeds जो है वो बिल्कुल seeds बनाने लगेंगे और इनकी जो blooming है वो धीरे-धीरे खत्म होने लगेगी और ये flowers और ये plant बहुत जल्द spend हो जाएंगे तो बिल्कुल अब दो धीरे-धीरे मौसम ऐसा हो गया है कि हमको कुछे दिन में green net का भी सहारा लेना पड़ेगा अगर हमें अपने ये winter blooming कुछ और दिन चाहिए तो थोड़ा मैं green net भी लगाने वाली हूँ बहुत ही जल्द और आगे साइड में देखे हमारे बिल्कुल different different colors की ये pansy ऐसे लगते हैं कि धेर सारी तितलिया हमारे garden में हैं और बहुत ही खुबसूरत से ये भी bloom कर रहे हैं तो ये जो हमारा center है हमारे terrace garden का बहुत ही खुबसूरत लग रहा है बिल्कुल बहुत सारी colors और बहुत सारी flowers की साथ एकदम colorful और तितलिया भी देखेंगे न हमारे garden में बहुत ही enjoy कर रहे हैं तो ये मौसम ही ऐसा होता है जहां भवरे और तितलिया ये जितने भी pollinator हैं वो आपके garden में भरपूर मातरा में होते हैं और हमारे hanging basket भी बहुत ही ख खुबसूरत लग रहे हैं और ये एरिया देखें पूरा कैलन्चोज ने इसे cover कर रखा है बहुत ही प्यारी blooming चल रहे है देखें बहुत ही प्यारे प्यारे से छुटे-छुटे से flowers खिलते हैं हमारे देसी variety वाले कैलन्चोज में और एक बहुत ही प्यारी blooming देते हैं नीच से आगे आते हैं तो देखें हमारे फ्लॉक्स के प्लांट में कित्ती प्यारी blooming चल रही है और एक बहुत ही प्यारा कलर ये बिल्कुल एड कर रहे हैं हमारे garden में और इसी के साथ अपर पोर्शन में हमारी क्यारियों में जो मैंने लगाय हुए थी डेलिया देखें अब ये डेजी अफ्रीकन डेजी हैं बहुत ही प्यारी blooming देखें इसमें भी हो रही है कितने प्यारे फ्लार लगते हैं तो दिखें आप उधर के साइड में कित्ती सारी blooming है तो एकदम इस साइड में देखें ब्लोमिंग हमारे annual chrysanthemum की और ये हमारे डेजी की हमारे प्यारी चल र अन्वल क्रिसंथिमम के डेलिया के भी ब्लूमिंग चल रही है और इधर देखे ये भी और ये आइधिंक लियूपिन का प्लांट है जो मैंने लगाया था इसमें भी देखी मिल्कुल ब्लू-ब्लू सी किते छुटे-छुटे से फ्लार्स खिल गए हैं और कुछ लियूपिन प्यारे से इन में ब्लूमिंग हो रही है ना देखे किते सारे इसमें फ्लार्स खिले हुए हैं पूरे बंच बंच और ये वाइट वाला देखे पूरा बंच है तो आपको दूर से ये हम अपने रेननकुलस दिखाते हैं देखे किती प्यारी ब्लूमिंग चल रही है हमारे रेनन कुलस में और इस साइट में आएंगी तो ये हमारी चट़-चटरी से डेजी वाइट-वाइट कलर्स की फ्लार बहुत ही खुबशुरत सी ब्लोमिंग कर रहे हैं साथ में कुछ हमारे गजानिया में भी ब्लोमिंग है देखिए यहां पे फिलार है औरणज-पूर तो समर प्लांट है हमारे पुदीना इनकी मैंने बिल्कुल प्रूनिंग कर दी थी अच्छे से और ये फिर से इन्होंने न्यू ग्रोथ कर ली है और पूरा ये प्लांटर भर गया है पुदीने में बहुत अच्छी ग्रोथ है और ये देखिए हमारे चिली हिपिसकस पूरे से ढ़के हुए हैं और ये सारे हमारे हिबिसकस जिनकी मैंने काफी अच्छे से कटाई चटाई कर दी थी तब देखिए इनमें बिल्कुल न्यू लीस जो है ना वो बिल्कुल नई नई सारी पतियां आ गई है कितना खुबसूरत लग रहा है और हमारे इधर जो मैंने तो यहां पे भी बिल्कुल नजारा बहुत ही खुबसूरत है हमारे पिटूनियास देख रहे हैं आप कितनी अच्छी ब्लूमिंग है और खासकर हमारे आइस प्लांट इतनी प्यारे सी ब्लूमिंग कर रहे है न देखिए और इस्पेंड भी हो रहे हैं डेली ही किते सारे इनकी पिंचिंग करते हुए चलें तक कि यह आपको लंबे समय तक फ्लावरिंग दें तो बिल्कुल कैचिव अगर है कि हेल्प से आप इनकी पिंचिंग करते हुए चलें देखिए किते खुबसूरत से यह सारे हमारे आइस प्लांट और पिटूनियास और साथ में हमारे यह जिरेनियम। और यहाँ पर देखें, यह उर्मरे वर्मना, बहुत ही प्यारी ब्लुमिंग चल रही है। हमारे वर्मना में भी और साइट साइट में हमारे सारे आइस प्लांट और डेलिया और इस साइड में आते हैं देखिए अगें केलन्चोज आपको नजर आएंगे और यहां पर लाइन से मैंने छोटी वाली मैरी गोल्ड रखे हुए हैं छोटी छोटी से मैंने जो सीडलिंक्स लगाये थे देखिए अब ये बिल्कुल बहुत ही प पीछे साइड में और आगे साइड में हमारे सारे गेंदे छोटी से फ्लार बिल्कुल खिलना शुड़ो हो गया है पीछे देखिए अब ये बिल्कुल यलो यलो दोनों ही हो जाएंगे केलन्डूला में भी फ्लावरेंग स्टार्ट हो गई है सब में बर्ट्स वेगरा बन सारे अन्वल क्रिसेंथिमम तो काफी अच्छी ब्लूमिंग चल रही है अदेनियम तो बिल्कुल डेजर्ट रोस भी से कहते हैं तो इनकी सारी मैंने आप लोगों से शेर किया हुआ है कैसे मैंने प्रूनिंग की कैसे इनकी बिल्कुल मैंने ब्रांचे जो कट के थे उनको बिल्कुल कैसे लगाया तो अगर आपने नहीं देखा है तो देखे अब देखे इनक में भी नई नई लीज जो है आफ्टर प्रूनिंग और रिपोर्टिंग देखे नई नई लीज जो है वो जनरेट हो गई है और समर तक ये बहुत ही बहुत रीन करने वाले हैं उपर र सभधाइब कर दप्जा जरेजिए पहरा है लुकुल सवर्ज ऑंषी जर्टान को सब्सक्राइब यहां यहां पर वॉटाइब सार सभा जाता हैं। बिल्कुल समर में ये बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग देखें, इनमें बर्ड्स भी बनने लगे हैं, और कुछ तो फ्लावरिंग भी करने लगें, ये सारे इतने सारे निकल आये हैं कि मैं क्या बता हूँ, पूरा ये जो क्यारी है, इन्होंने भर रखा है, पूरा अमेजिं और ये सारे संफलार बहुत ही प्यारी देखें, ब्लूमिंग आपको मैं अभी दिखाती हूँ, और यहाँ पे एस्टर और ये हमारे कलेंडूला, और ये हमारे डबल पेटल वाले पिटुनियाज, और अगेन ये हमारे सारे अडेनियम, तो ये देखें, ये है हमारा संफल ये देखें, सेल्फ सीडलिंग से ये भी ग्रू हुआ है, मैंने इसे बिल्कुल भी नहीं लगाया, और कई सारे प्लांटर में इस तरीकी से भर-भर के संफलार कहिले हैं, और जब समर में ये इस तरीकी से यलो-यलो से फलार खिलते हैं, तो बहुत ही अमेजिंग लगता ह ये इसके पर मैंने वीडियो भी बनाया हुआ है, तो आप देख सकते हैं, तो ये देखें, इधर भी हमारे बहुत ही प्यारे से फलार खिले हैं, आइस प्लांट के, और ये रो देखें, ये है हमारा डेलिया का रो, बिल्कुल बड़े-बड़े से फलार्स, बहुत ही अमे इसके फलार्स ये प्रोडियूस कर रहे हैं, और देखें, कितने सारे फलार्स इसमें खिले हुए हैं, और अरेज वाले में, तो डेलिया की भी ब्लुमिंग बहुत ही अच्छी चल रही है, और आगे साइड में ये देखें, ये मैंने लगाया हुआ है, ये थार्च से फोर बीच में देखे मैंने कलेंडूला जो यह लगाया हुए है इनमें भी ब्लूमिंग स्टार्ट हो गई है तो बहुत ही जल्द यह भी बहुत अच्छी ब्लूमिंग करेंगे और साथी में जो हमारे पेरेनियल प्लांट है जिनकी मैंने अच्छे से कटाई चटाई सब कर दी थ है और यह डेजी की तो मैं क्या कहूं तो सारे? मुझे मालूम भी नहीं था कि यह डेजी इतने सारे से घ्र होने वाले है और यह जो आप लंबे-लंबे देख रहे हैं यह भी से पीतुनियास से देशी वराइटी वाली होती है पिटुनियाज यह लंबे-लंबे से प्लांट हो जाते हैं और इस तरीक से ब्लुमिंग करते हैं उधर का मैंने आपको सारा नजारा दिखा दिया आप चलिए इधर चलते हैं अगेन देखें बटरफ्लाइस काफी नजॉय कर रही है हमारे गार काफी है फ्लार होते हैं तो इधर-उधर मैंने इस्टिक भी लगाया है पर इधर-उधर हो जाते हैं और नीचे अगेन कुछ हमारे यह अफरेकिन डेजी और यह दिखें से और यह वाइट में हैं यह हमारे मैरी गोल्ड और यहां पे दीखिए बहुत ही प्यारा fix है तो बिल्कुल self-silding से grow हुए marigold हर साल इसी क्यारी में बहुत ही अच्छे से निकलते हैं पीछे देखे बुगिन वेलिया का देखेंगे pink pink से बहुत ही प्यारे से flower के लिए हैं और ये हमारे double petal वारे petunias पूरी भर भर के flowering और इधर भी आते हैं तो देखें हमारे roses ये देखें ये white वाले ये हमारे pink वाले button roses और ये प्यारी-प्यारे से हमारे dentists जो मैंने by seeds grow किये थे तो इनकी seeds मैंने लगाई थी और देखें सारे ही different colors के ये bloom हो रहे हैं और यहां पे हमारे wall planter में भी हमारे ये सारे pansies बहुत ही प्यारी blooming चल रही है तो ये देखें मैंने pansies लगाए थे ना pansies में भी ये self seedling से कुछ हमारे ये बिल्कुल grow हो गया थे petunias जो मैं आपको बता रही थी ये white white से लेगी-लेगी से plant पर flowers बहुत ही प्यारे लगते है तो मैंने इने लगे रहने दिया है हटाया नहीं है काफी खुषborत लग देता है नीचे आते हैं तो देखें ये हमारे प्यारे प्यारे से strawberry ये देखिए कितने खुषरत लग रहा है ना तो beauty होती है हमारे strawberries की जब इस तरीके से रेड-्रेड से प्लांटर में निकलते हैं और यह लटकते रहते हैं इस तरीके से तो बहुत ही amazing view लगता है और मेरी तो बहुत सारी strawberry यह देखिए यह चडिया जो है ना आके खा जाती है देखिए पूरा ही खा गया है उन्होंने और यह हमारे salvia और कुछ इसे चर महल को आप लोगों को बिल्कुल अच्छा लगा अवा zelf है आ場 विए हमारे यहां ने साथ कुछ यहां पेडिरजी अच्छा लुभार और यह हमारी petunias की blooming साथ में हमारे सीनी नेरिया देखे पूरा bouke ही लग रहा है और यह हमारे tire planter में petunias और यह हमारा center साथ में यहाँ पे देखे हमारे petunias और डेलिया की blooming बहुत ही खुबसूरत blooming हो रही है तो next sunday मैं आपको यहाँ का full over garden overview देग दूंगी तो बिल्कुल देखना मत भूलिएगा तो बिल्कुल देखना मत भूलिएगा हमारे backyard garden का full overview और इसी के साथ आप लोगों से लेती हूं विदा फिर मिलूंगी नए वीडियो में नए topic के साथ अब तक लिए thanks for watching and happy gardening to all of your friends बाई